नमस्कार आदा प्रणाम स्वागत है। प्रणाम, नमस्कार, गुड आफ्टनून, चलिए, नमस्कार, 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 चलिए, एक बार सेशन को सभी लोग शेयर कर दीजे, ताकि जो बच्चे नहीं मालूम है, जिनको उनको पता चल जाए, गुड आफ्टनून रूबी, गुड आफ्टनून, नमस्कार, गुड आफ्टनून, गुड आफ्टनून, गुड आफ्टनून, चलिए, देली नहीं करते हुए प्रशन शुरू कर लें, नहीं अन्तू, आज मॉनिंग में क्लास नहीं हुई है, चीक है, आज है, रात को अभी क्लास होगी, चलिए, कोई बातनी लक्षमन, दीरे-दीरे लगने लगेगा, confidence आने लगेगा, चिंता मत करो, प्रशनों के माध्यम से ही confidence आता है, है न, जैसे जैसे आप प्रशन करते जाओगे, वैसे-वैसे confidence बनता जाएगा, चलिए, तो पहले प्रशन के साथ शुरूआत करते हैं, दशेरा अच्छा गया, आप लोगों का भी अच्छा गया होगा, आशा करती हूँ, मैं अपने त्योहार मनाने का तरीका थोड़ा अलग रखती हूँ, मेरा त्योहार मनाने का तरीका मेला खुमना नहीं है, या माहर जाना नहीं है, मैं अपने त्योहारों को किताबों के सा बनाती हूं, तो हाँ मैंने एक अच्छी किताब पढ़ी, दशेरे वाले दिन, है ना, वो समय तो कम मिलता है, ऐसा समय होना चाहिए, चलिए, पहले प्रशन के साथ शुरू करेंगे, हाँ बिलकुल आज आप पर क्लास होगी, बिलकुल होगी आज आपकी, चलिए, सूर्दास ने किस राकी रचना की, सूर्मलहार, सूर्सागर, सूर्सिंगार, इन में से कोई नहीं, एक से अधिक, जल्दी से बताए क्या हो जाएगा, आट से दस क्लास नहीं, कौन सी वाले आट से दस शुष्मिता, प्रणाम नमस्कार, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा, सूर्द रचना ये जो सूर्स आगर आप देख रहे हैं, इसकी रचना अकबर ने कराई थी, अगर आपको मालूम नहीं हो तो बता दू, अकबर ने इसकी रचना कराई थी, जिसमें बहुत सारे इनके पद समाहित थे, है न, बताईए जल्दी से क्या उत्तर होगा, गुड़ा अफ्र दीजे सभी लोग, सूर्दास ने रचना की थी, सूर्मलहार की, इसकी सूर्मलहार की, तो इसका सही उत्तर ए हो जाएगा, ठीक है, हाँ, चलिए, अगला प्रशन, रागमाला ग्रंत की रचना, पुंडरीक विठल, रामा मात्य अमीर खुसरो, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक, बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर, पटावट से उत्तर दीजे क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर, रागमाला ग्रंत की रचना, पुंडरीक विठल, रामा मात्य, अमीर खुसरो, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक, जल्दी से बताइ आठ से दस सुश्मिता कल के लिए नहीं बूला था सभी लोग फटा-फट से उत्तर दीजे क्या हो जाएगा पुंडरीक विठल और कोई जल्दी से बताईए क्या होगा A पुंडरीक विठल जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा राग माला ग्रंथ की रचना की है किसने पुंडरीक विठल ने इसके अलावा इनके और भी ग्रंथ हैं कौन कौन से हैं वो बता रही हूँ इन्होंने कुल चार ग्रंथ लिखे हैं कितने ग्रंथ? चार ग्रंथ आप वो चार ग्रंथ कौन से हैं? सद्राग चंद्रोदय सद्राग चंद्रोदय राग माला चारो नाम लिख रही हैं इन चारो में से कोई भी पूछा जाए तो आप आसानी से बता सकते हैं ठीक है? चारो के नाम लिख रही हूँ ताकि आपको इनके अलावा भी अगर प्रशन देखने को मिले तो आप आसानी से कर पाऊ तो सद्राग चंद्रोदय हो गया, राग माला हो गई राग मंजरी हो गई कौन सी है? राग मंजरी ठीक है? राग मंजरी, राग माला, सद्राग, चंद्रोदय ठीक है, ये हो जाएंगे आपकी, हाँ तीन है, चौथा ग्रंथ याद नहीं आ रहा है भई, चौथा भी तो था एक, चलो याद आएगा मैं उसको भी लिखवा दूंगी, ठीक है, तीन ग्रंथ अभी लिख लिजे, आगले प्रशन का उत्तर दीजे सभी लो, रामा मात्य कृ ग्रंथ लिखा है, स्वर्मेल कला निधी, उसमें कितने प्रकरण है, चार, पांच, छे, साथ, इन में से कोई नहीं, बताए जल्दी से क्या होगा, हाँ नर्तन निर्ने, एकदम ठीक कहा, एकदम सही आद दिलाया, नर्तन निर्ने, देखो ध्यान नहीं था न, नर्तन निर स्वर्मेल कला निधी में कितने प्रकरण है, जल्दी से बताईए कितने प्रकरण है, फड़ावट से उतर दीजे, बिलकुल, नर्तन निर्ने, एकदम ठीक, जल्दी से बताईए सभी लोग, कितने प्रकरण है, बिलकुल, पांच प्रकरण है, कितने है, पांच प्रकरण है पांचों प्रकरणों का नाम कौन बताएगा, कमेंट बॉक्स में बताओ जल्दी से कौन कौन सा नाम है, जल्दी से बताइए, पांच प्रकरण, सबसे पहला कौन सा प्रकरण, स्वर प्रकरण, फिर उसके बाद दूसरा प्रकरण, जल्दी से बताइए, स्वर प्रकरण, और बताईए वीना प्रकरण, राग प्रकरण, स्वर प्रकरण, इसके अलावा उपोध घात प्रकरण, और क्या हो जाएगा, जल्दी से बताईए, मेल प्रकरण, बिल्कुल, मेल प्रकरण, प्रकरण सभी में लगेगा, ये 5 प्रकरण हो गए, स्वर, वीना, राग, उपोध फटावट से बताईए अधिक लगे सारे लोगों ने उत्तर दिया है ना जूगी ने वी उत्तर दिया है बहुत बढ़ी हा अंशू भी उत्तर दे रही है चलिए बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा पड़ावट से उत्तर दीजे क्या होगा स्वर मेल कला निदी में कुल कितने स्वरों का वर्णन किया गया है जल्दी से बताईए मतलब वही रामा मात्ते के स्वरों की बात हो रही है किसके घोड़ा घुमा के पूचा गया है है वही रामामात्य के स्वर मैंने आप लोगों को अलग-अलग स्वर बताएं है बताए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर क्या होगा कुल 14 स्वरों के बारे में बताया उन्होंने कितने 14 जिसमे से की 7 कैसे है बढ़िया, सही उत्तर इसका B, अगला प्रश्न, स्वर्मेल कला निधी में कितने थाटों का वर्णन किया गया है, स्वर्मेल कला निधी में कितने थाटों का वर्णन है, थाट कहलो, मेल कहलो, एक ही बात है, ठीक है, 20, 19, 22, 29 इनमें से कोई नहीं, बताओ जल्दी से क्या जल्दी से उत्तर दो सभी लोग, स्वर्मेल कलान इधी में कितने थाटों का वर्णन किया गया है, जल्दी से बताईए सभी लोग क्या होगा उत्तर, जल्दी से, 20, 19, 20, 19, 19 और 20 की बात हो रही है न, अच्छा यही जो थाट थे स्वर्मेल कलान इधी के 63 रागों का वर्णन किया है, इन ही थाटों से उत्तर, रामा मात्य ने इन ही थाटों से या थाट या मेलों से उत्तर, 63 रागों का वर्णन किया है, कई बार ये भी प्रश्ण में आ जाता है, तो क्या हो जाएगा सही उत्तर 20 मेल कितने मेल 20 मेल ठीक है बिलकुल सही बात 20 होगा अगला राग निर्नाय ग्रंथ की रचना किसने की राग निर्नाय पुंडरीक विठल, रामा मात्य पंडित दामोदर, इन में से कोई नहीं एक से अधिक, बताओ जल्दी से पंडित जल्दी से बताओ हाँ, बिलकुल, बिलकुल पटावट से उत्तर दो बिलकुल तरे सठ राग जल्दी से बताओ क्या होगा उत्तर जल्दी से बताओ शवाना, एंड में एप डाउनलोड करने के लिए बताऊंगे अभी नहीं, पहले प्रश्न कर लो सारे, उसके बाद चर्चा करूँगी इस पर ठीक है, बताओ जल्दी से क्या होगा पुंडरीक विठ्थल, एक दम सही बात राग निर्ने गरंत की रचना भी किस ने की है पुंडरीक विठ्थल ने की है सद्राग, चंडरोदै, राग माला, राग मंजरी नर्तन निर्ने, सोरी, नर्तन निर्ने या राग निर्ने हां, सही बात, तो सही उत्तर हो जाएगा अगले प्रश्न का उत्तर दो सभी लो इनमें से कौन से संगीतकамен जहाँगीर के काल में थे अलग-अलग काल अभी आपको पढ़ाये जाएंगे जब मैं इतिहास पढ़ाऊंगी तो आपको काल पढ़ाऊंगी अलग-अलग ठीक है? तो उन्ही काल से प्रश्ण है कि कौन सा संगी तक गया ऐसा था ये कहलो कौन से गायक ऐसे थे जो जहागीर के काल में थे विलास खाँ, छत्तर खाँ, परवेस खाँ, इन में से कोई नहीं एक से अधिक क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से बताईए हाँ, आप लोग यदि इच्छुक हैं तो स्वेच्छा से आप लोग लाइक जरूर कर सकते हैं क्योंकि अगर आप लाइक करेंगे तो सीथी सी बात है, ऐसा समझें कि आप लोग मुझे प्रोटसाहित कर रहे हैं कि मैं अच्छा प्रदर्शन कर रही हूँ और थोड़ी आप लोगों के साथ की आवश्च्छता है, है ना? जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा? कौन से संगी तक ये जहांगीर के काल में थे? फड़ावट से बताईए, ए इस उत्तर की आशा मैं कुछ लोगों से तो नहीं कर रही थी, जो ज्यादा तर उत्तर सही देते हैं हाला कि बहुत सारे बच्चे कनफ्यूज हो सकते हैं, मैं मानती हूँ लेकिन कुछ एक बच्चे तो ऐसे थे, जिन से मैं अच्छे उत्तर की आशा कर रही थी बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा? 307 हमारे यहाँ इस समय प्रेजेंट हैं, और लाइक की संक्या कीवल 115 है, कोई बात नहीं? आप लोग धीरे-धीरे लाइक कर सकते हैं बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा? जल्दी से उत्तर दीजे इसका सही उत्तर होगा एक से अधिक, पूछो क्यूं? विलास खाँ, छत्तर खाँ, परवेज खाँ, तीनों के तीनों ही आपके जहांगीर कालीन है अप के हैं इलो? जहांगीर के काल के हैं, ठीक है? गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून आरती समझ में आया सभी को? अगले प्रशन का उत्तर दो, संगीत दरपन की रचना किस काल में हुई? संगीत दरपन ग्रंत की रचना किस काल में हुई? बताओ जल्दी से सभी लोग क्या हो जाएगा? पड़ा पट से उत्तर दो जल्दी से बताइए क्या होगा? 1625, 1630, 1635, 1640 या इन में से कोई नहीं जल्दी से बताइए? शुक्रिया पूजा धन्यवाद जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा? पटापट से उत्तर दीजे सभी लोग क्या हो जाएगा? राग दरपन किसने लिखी थी राग दरपन? सॉरी, संगीत दरपन I am extremely sorry नाम गलत बोला गया संगीत दरपन किसने लिखी थी? पंडित दामुदर जी की रचना है संगीत दरपन किनकी है? पंडित दामुदर जी की रचना है तंगीत दरपन ठीक है? किसने कब लिखी? 1625 में कब लिखी गई? 1625 में लिखी गई ठीक है? बिलकुल अगला प्रश्न संगीत दर्पण में कितने अध्याए हैं बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा संगीत दर्पण में कितने अध्याए हैं सभी लोग बताईए जल्दी से दो, तीन, चार, पाँच अथवा इन में से कोई नहीं बिल्कुल सही बाद, दामो दर्पंडेत संगीत दरपंड जल्दी से उतर दो सभी लो संगीत दरपंड में कितने अध्याएं हैं चांदरी चिंता मत करो मैं एक बार confirm कर लूँगी ठीक है ? चिंता मत करो जल्दी से बताओ फटा-फट से उतर दो सभी लो जल्दी से क्या हो जाएगा दो या पांच या साथ अच्छा अलग अलग उत्तर हैं चलिए दो अध्याए हैं वैसे स्वर अध्याए और राग अध्याए कितने अध्याए हैं दो स्वर अध्याए और राग अध्याए छीक है दो अध्याए हो जाएंगे तो इसकी सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका A अगले प्रशन का उत्तर दीजे सभी लो राग तत्व विबोध में कुल कितने स्वरों का वर्णन किया गया है सबसे पहले तो यह याद करो कि राग तत्व विबोध के रचनाकार कन है एना फिर याद करो कि कितने स्वरों का वर्णन है मतलब ये संगीत अग्यों के स्वर से ही प्रश्ण है लेकिन क्या हो जाएगा ध्यान रखना इस तरह के प्रश्ण जितने भी आएंगे उन्हें घुमा कर भी पूछा जा सकता है 20, 19, 15, 22 राग तत्व विबोध में कुल कितने स्वरों का वर्णन है जल्दी से बताओ फड़ावट से बताओ किसने लिखी राग तत्व विबोध बिल्कुल सही बात राग तत्व विबोध के रचना का रहें सोमनात कौन है सोमनात सोमनात की रचना है राग तत्व विबोध बिलकुल बिलकुल राग तत्व विबोध के रचना का रहे हैं सोमनात एकदम ठीक जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा अब देखो इन्हों ने 23 मेलों का वर्णन इसमें किया है कितने 23 मेलों का वर्णन किया है 23 मेल मतलब वही थाट 23 मेलों का वर्णन मिलता है इसमें तो ये भी प्रश्ण पूछ सकता है 23 मेलों का, ठीक है? जल्दी से बताओ जल्दी से बताओ जल्दी से बताओ बच्चे राग तत्व विबोध और राग विबोध दो अलग-अलग रचनाए हैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है ठीक है? राग तत्व विबोध और राग विबोध एक मिनट एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट एक सिकंद, एक सिकंद, एक सिकंद, एक सिकंद एक मिनिट रुकिए इसको कन्फर्म मैं मुझे लग रहा है शायद आप लोग ठीक कहे रहे हैं राग वेबोध और राग तत्वे वेबोध यहां तो मैं भी नहीं यह जिस पुस्तक के प्रश्न है मतलब जिस पुस्तक से बनाए गए प्रश्न है वहाँ फिर कुछ गड़बड है राग तत्वे वेबोध ग्रंथ छोड़ दीजे अभी ग्रंथ छोड़ दीजे नई नई ने कंफ्यूज नहीं होना है रुख जाएए बस हम अभी इतना ध्यान देते हैं कि सोमनाथ जी ने जो ग्रंथ लिखा है उसमें 23 मेलों का वर्णन है कितने स्वरों का वर्णन है ठीक है? कितने स्वरों का वर्णन है इसका मतलब की गलत दिया हुआ है यहाँ पर राग तत्विबोध यह जिस बुक से बनाये गए हैं उस बुक में फिर कोई ना कोई समस्या है हाला कि होनी तो नहीं चाहिए यह अन्सी आर्टी के बुक से बनाये गए प्रश्न है अभी फिलाल बताईए कितने स्वरों का वर्णन किया है सोमनाथ जी ने खाली सोमनाथ के स्वरों से प्रश्न का उत्तर दीजे अभी जल्दी से बताईए नहीं यह अब गढ़बढ वाली बात हो जाएगी क्योंकि राग परिचे में जो दिया गया है वो वही है जो हम लोग बोल रहे थे पहले और यह दिया गया है NCRT में तब तो कुछ ना कुछ गड़बढ है किसी ना किसी का तो सही है दोनों में से हाँ रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ धैरे धरो इसको अभी छोड़ दो केवाल इतने पार्ट को छोड़ दो बागी बताओ जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा फटाफट से बताओ श्री निवास जी ने कितने स्वर बताए है सॉरी श्री निवास नहीं पंदरा विकृत स्वर बताए हैं और साथ बताए हैं शुद्ध इस लिहास से कितने स्वर हो जाएंगे 22 स्वर हो जाएंगे कुछ न कुछ तो गड़बड है अब NCRT और राग परिचे में से कौन गलत है ये तो थोड़ा सा देखना पड़ेगा इसका मैं उत्तर आपको 6 बजे वाली जो क्लास होती है 6-8 वाली हमारी जो आयाची वाली क्लास है उसमें मैं इसको कंफर्म कर दूंगी ठीक है क्योंकि दोनों में से NCRT को जाधा सही मानना सही है तो मिरे को देखना पड़ेगा एक बार ठीक है हाँ बिल्कुल बिल्कुल चलिए अनूप संगीत विलास की रचना पुंडरीक विठल सोमनात भावभट इन में से कोई नहीं एक से अधिक छोड़ दीजे उतने पार्ट को भी छोड़ दीजे उतने पार्ट को मैं कंफर्म कर दूँगी आप लोगों को क्योंकि NCRT पर तो चैलेंज किया जा सकता है और NCRT में अगर ऐसा दिया गया है तो कुछ ना कुछ तो गड़बढ है फिर पर राग तत्व विबोध तो फिर तो गड़बढ हो जाएगा जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा जल्दी से जल्दी से राग तत्व विबोध थोड़ दिजे उसको मैं देखती हूँ अनूप संगीत विलास पुंडरीक विठ्थल सोमनाच भावभट इन में से कोई नहीं एक से अधिक क्या हो जाएगा बस एक यही थोड़ी सी गड़बढ है नहीं राग परिशे सही है देखो राग परिशे से ही जादे तरलोग पड़ते हैं लेकिन ऐसा नहीं है NCRT को अप्रोच करना बहुत अलग चीज होती है NCRT गलत नहीं हो सकती यही तो समस्या वाली बाती है कोई और पुस्तक हो तो फिर भी ठीक है जल्दी से बताईए पड़ावट सुप्तर दीजे C जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा अनूप संगीत विलास 11 क्या होगा भाव भट भाव भट जी की रचना है अनूप संगीत विलास ठीक है इसके अलावा इन्होंने अनूप प्रकाश और अनूप संगीत रतनाकर भी लिखी हुई है ठीक है तो वो भी याद रखेंगे हम लोग अनूप संगीत रतनाकर नाम से एक पुस्तक है वो भी याद रखेंगे ठीक है चलिए संगीत कल्पद्रुम की रचना कब हुई संगीत कल्पद्रुम की रचना कब हुई 1840, 1835, 1842, 1852 या इन में से कोई नहीं क्या हो जाएगा गीता यूट्यूब पर जो क्लास होती है वो 3 बजे होती है ना 3 पीम रोज सोमवार से लेकर के शुक्रवार तक जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा एस्टेट की परिक्षा बीपीएसी ने नहीं ली तो आपको जाना पड़ेगा कहां एस्टेट के लिए जिस बोर्ड ने एस्टेट की परिक्षा ली है आपको वहीं जाना पड़ेगा ठीक है जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा फठावट से बताओ नहीं आप लोगों के प्रशन बचते हैं अभी करनाते की संगीत के उसके प्रशन में कराओंगी मैं सोच रहे हूं कि प्रशन्न थोड़े से ज़ादा है उन प्रशनों का संकलनबी थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो रेगुलर वाली क्लास में नहीं हो पाएंगे वो हम लोग कोशिश करेंगे कि हम उसे हमारा जो अभी मेरथन उने वाले ना शनिवारी अरविवार में से एक दिन उस दिन हम उसको कवर कर लेंगे ठीक है बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा स 1842 कृष्णानंद व्यास इनकी रचना है बहुत सारी चीजे ऐसी है जो राग परिचय में भी गड़बडियां की हुई है इसलिए राग परिचय को भी पूरी तरीके से सही मानना गलत हो जाएगा सबसे बड़ी समस्य है कि संगीत के लिए जितने भी आप छोटी-छोटी क इंदोस्तान, इस पुस्तक के रचैटा कौन? सुरेंद्रनाठ टैगोर, कैप्टन विलियर्ड, सौमनाठ चटर जी, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक जल्दी से बताएगे क्या होगा? जल्दी से बताइए क्या होगा हाँ मैं समझ रही हूँ वीरा मैं बिल्कूल समझ रही हूँ आपकी बात गलत नहीं है 9-7-16 लक्षमन फिर तो थोड़ा देखना पड़ेगा मुझे इसको क्योंकि राग परिचे और हमारा ये NCRT दोनों अलग-अलग चीज़े कह रही है अब मुझे इसको थोड़ा सा कंफर्म करना पड़ेगा किसी और पुस्तक से भी बेफिक रही है अगर ऐसा है तो मैं इसको कंफर्म करूंगी क्योंकि मैं चाहती हूँ मैं कोशश करती हूँ लोगों को अलग-अलग किताबों से प्रश्न कराऊं बनाके है ना और अगर उसमें भिन्नता आ रही है तो फिर तो कुछ ना कुछ देखना पड़ेगा मुझे इसका हाँ बिल्कुल गीता वो शाम को होती है रात को 9 बजे क्या हो जाएगा सही उत्तर इसकी चर्चा मैंने आप लोगों को करी है इस किताब की चर्चा मैंने की है ट्रीटीज ओन दे म्यूजिक ऑफ हिंदुस्तान जब हम लोग 6 बजे से 8 बजे वाली जो शाम की हमारी क्लास होती है जल्दी से बताएं क्या होगा जल्दी है जल्दी ही टमाटर चिंता मत करो जल्दी ही शुरू होने वाली है जल्दी मतलब बहुत जल्दी बेफिक्र रहों है ठीक है जल्दी से बताएं कि जल्दी से उत्तर दूँ सभी लोग सांगीतिक रचना नाद विनोध के रचनाकार ये प्रशन पहले आया हुआ है जल्दी से बताओ आँ बिलकुल बिलकुल देखो मैं आप लोगों से कहूंगी मेरी बिंती रहेगी कि सभी लोग संगीत की किसी भी चीज के लिए Google पर विश्वास ना गरें गूगल पर आपको तरह-तरह की गूगल पर इस तरह के ब्लॉक्स बनाने वाले हैं इस तरह का जो मेटीरिल देने वाले हम जैसे ही लोग हैं तो उनको पूरी तरीके से सही मानना थोड़ा सा गलत हो जाता है और खास कर संगीत में तो यह बहुत बड़ी दिक्कत है कि आप लोगों को अलग-अलग पुस्तकों में जो की अच्छी खासी authenticated books हैं उसमें भी फर्क दिखाई देगा क्योंकि संगीत के जो अच्छे ग्रंथ हैं उनको अनूदित कोई नहीं करना चाता यह बड़ी समस्या है तो यह दिक्कत है थोड़ी सी आपको जेल नी पढ़ेंगी मैं कोशिश कर दी हूँ कि इन दिक्कत को आप लोगों तक नहीं पहुंचने दूँ इन दिक्कत को पहले ही solve कर दूँ मैं बताए जल्दी से क्या उत्तर होगा नाद विनोद के रचनाकार जल्दी से बताए क्या हो जाएगा पन्ना लाल गो स्वामी क्या हो जाएंगे पन्ना लाल गो स्वामी इनकी रचना है नाद विनोद क्या हो जाएगा बिल्कुल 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 जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा हाँ बिलकुल बिलकुल पन्ना लाल गो स्वामी और ध्यान रखना नाद विनोध एक से जादा बार लिखी गई है मतलब अलग-अलग लोगों की किताब भी है नाद विनोध सांगीति ग्रंथ गीत सूत्रधार के रचनाकार कृष्णा धन बनर जी, कृष्णा नंद व्यास, पन्ना लाल गो स्वामी इन में से कोई नहीं एक से अधिक बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा फटावट से उत्तर दो जल्दी से सांगीति ग्रंथ गीत सूत्रधार स्वामी हरिदास जी ने पहले लिखी है स्वामी हरिदास जी ने जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा फटावट से उत्तर दो गीत सूत्रधार के रचनाकार कौन है जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा जल्दी से बताओ गीत सूत्रधार के रचनाकार कौन हो जाएंगे बिल्कुल कृष्णा धन बनर जी ए इसका सही उत्तर होगा ठीक है मुदनुल मौस 씨 की मौदनुल ये मुदनुल कपढ़ा जाता है वैसे मौ देनुल मौसी की के इस ग्रंथ के रचनाकार डा, मुहम्मध अली एधा मुहम्मध राजा नवाब अली मौममध करम इमाम या इन में से कोई नहीं बता व जल्दी से क्या हो जाएगा हाँ बिलकुल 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 जल्दी से बताओ सभी लोग पड़ावट से उत्तर दो सभी लोग जल्दी से जल्दी से पड़ावट से बताओ जल्दी से देखो एक चीज और अगर कोई ऐसी पुस्तक है जो एक ही नाम से है और रचाईता एक से ज्यादा है तो ऐसे में आपको ओप्शन में देखना है कि ओप्शन में क्या दिया हुआ है मानलोगी स्वामी हरिदास जी ने भी वही पुस्तक लिखी है ना और किसी और ने भी वही पुस्तक लिखी तो फिर आप क्या करोगे जो option में दिया होगा दोनों में से हम वो चुल लेंगे ठीक है सही कौन सा है इस पर अभी मतलब एक से जादा लोगों ने लिखी है तो हम उस पर चर्चा उस समय पर नहीं करेंगे अगर प्रशन आये तो तो हम कोशिश करेंगे कि देखेंगे विकल्प में से कौन सा ऐसा विक्ति है ठीक है बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा मुआदनुल मौसिकी ग्रंथ के रचनाकार क्या हो जाएगा सही उत्तर बिलकुल मुहम्मद करम इमाम क्या हो जाएगे मुहम्मद करम इमाम की रचना है ये इसका सही उत्तर हो जाएगा मुहम्मद करम इमाम 19-वी सदी में इसकी रचना हुई थी, कब हुई है, 19-वी सदी में रचना, ठीक है, रचनाकार मुहम्मद करम इमाम और रचना कब हुई, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, ठीक है, एक चीज और, इनके बारे में एक विशेश बात है, जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, मुहम्मद करम इमाम के बारे में कि इन्होंने कहा था ये पहले ऐसे संगीत अग्ये थे जिन्होंने बात कही कि केवल रिशब जैसे ही स्वर क्यों नीचे आएं क्या शड़ज और पंचम जैसे जो स्वर हैं अगला मारिफ नगमात ग्रंत के रचनाकार ये तो आया हुआ भी है PGT में प्रशनाया है याद है न सभी को मारिफ नगमात ग्रंत के रचनाकार मुहम्मद रजा राजा मुहम्मद अली राजा नवाब अली फकीर उल्ला इनमें से कोई नहीं बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी से, आरती कह रही है, राग परिचे का संपूर्ण परिचे जाकर आये थे, इसमें आरो एगरो जो लिखा आये थे, राग दरपंड एक पुक है, जिससे वो वह नहीं मिलता है, मैं समझ नहीं पाई, आरती आप क्या पूछना चाहती हैं मैं मैं वो समझ नहीं पाई, now दोनों नहीं होगा दिखविजाई इतना तो informative कि अभी तक जितने भी प्रश्ट मैंने भी देखे हैं ऐसा नहीं देखा कि दोनों और दोनों हो तो फिर दोनों का option दिया होगा оп ठीक है और अगर option भी नहीं दिया हो तब तो तो दोनों में से कोई भी एक लगाओ, इश्वर वरो से होगा, फिर जो माने, हमारा जो बोर्ड है, वो जो भी आंसर माने, उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, हाँ, मैं अंजली समझ पा रही हूँ, इसके बहुत सारे कन्फूजन्स इ अलग-अलग दिया हुआ है, और हमारे इसाब से, वो तो छोड़ी है, जो छोटी-छोटी पुस्तके हैं, किसी पुब्लिकेशन की हैं, अच्छे राइटर्स की जो बुक हैं, वहाँ पर भी आपको मतभेद मिलेगा, तो बड़ी गड़बडियां हैं, और NCRT पर विश्व कास नहीं करना, यह बड़ी समस्या हो जाती है, क्योंकि NCRT तो बेस है सारी किताबों का, इसलिए मैं थोड़ा सा, मतलब परिशान भी हूँ कि ऐसा कैसे हो सकता है, कि दोनों में अलग-अलग दिया हुआ है, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से, मारिफ न न इनी से मिले थे भातखंडे जी, भातखंडे जी से बड़े प्रभावित हुए थे, यह राजा नवाब अली, ठीक है ना, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, अच्छा एक चीज और, राजा नवाब अली जी ने इसकी रचना की कब, तो रचना का जो काल है वो क्या हो जाएगा 1911, कब की? 1911 में रचना की थी इसकी, चीक है, यह भी थोड़ा सा लिख ले ना, 1911 में, बिल्कुल, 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 चलो, भातखंडे जी का जन्म, 10 अगस्त 1860, 11 अगस्त 1860, 12 अगस्त 1860, 14 अगस्त 1860 या इन में से कोई नहीं, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, NCRT की तो एक ही पुस्तक होती है, NCRT की ही, चीक है? बताईए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर NIOS और NCRT की जो पुस्तके होती है वो बेस पुस्तके होती है हमारे बोर्ड की द्वारा बनाईगी पुस्तके है इसलिए उन पर विश्वास नहीं करना थोड़ा से मुश्किल होता है बताई जल्दी से क्या हो जाएगा Good afternoon जल्दी से उत्तर दू क्या होगा बिल्कुल सही बात एकदम ठीक बात जल्दी से क्या हो जाएगा 10 अगस 1860 भातखंडे जी का जन बिल्कुल सही बात जल्दी से जल्दी से अगला अभिनव राग मंजरी किस भाषा में लिखा गया ग्रंथ है मराथी, संस्कृत, तमेल इन में से कोई नहीं एक से अधिक बताओ जल्दी से क्या होगा बिल्कुल सही बातव जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा बिल्कुल सही बताओ अभी डिसंबर से पहले एक्जाम नहीं होगा अभी नूटिफिकेशन आ जाए नूटिफिकेशन के कम से कम डेड़ महीने तो लगेंगे जल्दी से बताओ क्या होगा अभी नव राग मंजरी किस भाषा में लिखा गया है जल्दी से हाँ बिल्कुल 16 स्वरों वाली बात भी मैं पक्का करूँगी बेफिकर रहो क्यूंकि वही राग परिचे वाला ही सेम है क्यूंकि वही राग परिचे से ही मैंने आप लोगों को प्रश्ण पूछा था है ना जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा जल्दी से बताओ बिल्कुल संस्कृत की रचना है मराथी में है क्रमिक पुस्तक मालिका है क्रमिक मालिका के नाम से जानी जाती है भातखंडे जी की वैसे भातखंडे जी की रचना है यह अभिना वराग मंजरी किसकी है भातखंडे जी की रचना है इसके बारे में भातखंडे संगी शास्त्र में भी दिया गया है ठीक है? हाँ, बिलकुल, बिलकुल अगला प्रश्न राग प्रवेश ग्रंथ के रचनाकार पंडित भातखंडे, पंडित पलुसकर, पंडित ओंका नाठ्थाकुर इसमें से कोई नहीं, एक से अधिक बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? हाँ, ऐसे ही उन्होंने हिंदुस्तानी संगी शास्त्र जो पुस्तक लिखी है वो भी मराठी में है, बाद में उसको भातखंडे संगी शास्त्र के रूप में हिंदी में अनुदित किया गया था, ठीक है? जो कि मैं आप लोगों को पढ़ा भी रही हूँ देखे, उस गरंत को पढ़ाने के पीछे का मेरा जो उद्देश है, वो सिर्फ एक ही है एक ही प्रयोजन है कि आपको authentic book मिल जाए मतलब ये समझो कि अगर उसमें कुछ दिया है तो वो गलत नहीं हो सकता, इसी वज़े से मैं उस book को पढ़ा रही हूँ उसे पढ़ाने के पीछे और कोई प्रयोजन नहीं किवल इतना ही प्रयोजन है अलग-अलग पुस्तकों में आप सोच रहे हैं अगर राग परिचे के दो अलग-अलग भाग उठाएंगे और सेम टॉपिक पढ़ेंगे तो उसी में आपको कंफ्यूजन हो जाएगा इतना जादा समस्या है तो अच्छी किताबों का भाव तो है संगीत में इसमें कोई डाउट नहीं है पताओ जल्दी से क्या हो जाएगा ऐसे ही याद करेंगे हम लोग प्रशनों के माद्य हमसे करेंगे ठीक है क्या हो जाएगा सही उत्तर राग प्रवेश के रचनाकार हो जाएगे बिलकोल पलुसकर जी ठीक है 1901 में इन्होंने क्या किया था गंधर्व विश्व विद्याले की स्थापना ठीक है कहां की थी Bambai में कहां Bambai ठीक है यह भी याद रखना बिलकुल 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 कल चलिए बिल्कुल बिल्कुल रिशिकेश यही तो समस्या है इसलिए तो मैं भी थोड़ा सा इस बात पर थोड़ा चिंतित हूँ कि ऐसा कैसे किया जाए बिल्कुल बिल्कुल महिला संगीत भी लिखिये इन्होंने संगीत आंजली ग्रंथ के रचनाकार पंडित पलुसकर भाद खंडे ओमकानाठ ठाकुर इन्हें से कोई नहीं एक से अधिक चलो जल्दी से बताओ क्या होगा जल्दी से जल्दी से क्या होगा सही उत्तर बिल्कुल ओमकार नाठ ठाकुर जी की रचना है संगीत आंजली ठीक है इसकी रचना ओमकार नाठ ठाकुर जी की रचना बिल्कुल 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 इन में से चतुश्रुतिक स्वर कौन शरज, पंचम, धैवत, निशाद, एक से अधिक. बताओ जल्दी से क्या होगा? पटावट से बताओ. जल्दी से बताओ. जल्दी से, जल्दी से. पटावट से बताओ. क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से. जल्दी से बताओ क्या होगा? जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से. क्या हो जाएगा? बिल्कुल. देखो, शड़ज और पंचम, और एक और स्वर, मध्यम. ये तीनों कैसे हैं? चतुष्रुतिक हैं. चतुष्रुतिक हैं. ठीक है? हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल. बिल्कुल. अगला बताओ. राग तरंगिनी में, लोचन ने कितने मेल स्विकार किये हैं? राग तरंगिनी, ग्रंथ में, लोचन ने कितने स्वर, कितने मेल, सौरी. मेल मतलब यहाँ पर किससे है? मेल को और किस नाम से जाना जाता है? जल्दी से बताओ. मेल को और किस नाम से जानते हो आप लोग इन्होंने एक पुस्तक और लिखी थी वजिसे उंकारनठा गुर जी ने प्रणाव भारती नाम से यह ना जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा हाँ शड़ाज और पंच्यम बिल्कुल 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 जल्दी से बताओ क्या होगा राग तरंगिनी में लोचन ने कितने मेल सुईकार किये हैं कितने मेल मतलब की कितने संस्थान इन्होंने मेल को संस्थान का नाम दिया है ठीक है, संस्थान शब्द भी मिलता है इनके ग्रंथ में बहुत ज्यादा तो मेल हो, संस्थान हो, थाट हो, एक ही बात है क्या हो जाएगा? लोचन ने मेल अथवा संस्थान कितने माने? जल्दी से पताओ फटा-फट से पताओ क्या हो जाएगा? बारा संस्थान माने कितने बारा संस्थान माने है ठीक है बारा अगला भावभट ने अनूप संगीत रतनाकर में कितने मेल्स फिकार किये हैं यहां मेल की बात हो रही है ठीक है मेल की बात हो रही है हमें स्वरों की बात नहीं कर रही है कन्फ्यूज नहीं होना, मेल और स्वर अलग-अलग है, लोचन के स्वर पढ़े हैं हमने, ठीक है, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, बिल्कुल, बारा थाट, थाट के नाम से लोचन, दिखिए, लोचन ने जो अपना ग्रंथ लिखा है, वो पहले लिख लिया, है न, इस इसमें ठाट शब्द प्रयोग में नहीं आता, संस्थान शब्द में प्रयोग में दिखाई देता है, और मेल शब्द भी दिखाई देता है कहीं-कहीं, ठीक है, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, अनूप संगीत रतनाकर में कितने मेल, भावभट के द्वारा रचित, अनूप संगीत रतनाकर में कितने मेल हो जाएगे, 12, 20, 19, 22, जल्दी से बताएगे क्या हो जाएगा, 19 मेल, और कोई, D, E, very good, जल्दी से बताएगे क्या हो जाएगे, बिल्कुल, 20 मेल स्वीकार किये हैं, कितने मेल, 20 मेल स्वीकार किये हैं इन्होंने, ठीक है, भावभट अगला श्रीकंठ ने अपनी रचना रस कौमुदी में कितने मेल्स विकार किये हैं जल्दी से पताईए क्या हो जाएगा जल्दी से श्रीकंठ ने अपनी रचना रस कौमुदी में कितने मेल्स विकार किये 20, 10, 9, 12 इन में से कोई नहीं क्या हो जाएगा सही उत्तर देखो श्रीकंठ जी को मेल के मारफत एक और चीज के लिए जाना जाता है मेल स्वीकार करने के लिए एक और विशेश बात के लिए जाना जाता है कि इन्होंने मेलों की जो संख्या थी इनकी वो क्या हाँ बिलकुल आज 9 बजे रात को क्लास होगी इनके मेलों की संख्या सबसे कम थी, यानि के 9, इनों ने मेलों की संख्या सबसे कम स्विकारी है, ये बात खास है, कि सबसे कम मेलों की संख्या इन ही की है, 9, ठीक है, हाँ, बिलकुल, बिलकुल, ठीक है, क्या हो जाएगा सही उत्तर, 9 इसका सही उत्तर होगा, ठीक, सबसे कम मेलों की संक्या यही बताते हैं, 9 मेल, बाकी सबकी जादा है, किसी के 10 हैं, किसी के 32 हैं, किसी के 18 हैं, किसी के 20 हैं, किसी के 19 हैं, किसी के 22, सबने अलग-अ लेकिन इन्होंने 9 बताए, सबसे कम इन्होंने ही बताए, श्रीकंठ ने, ठीक है, हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल, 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 चिंता मत करो, उसके लिए भी मैं बहुत सारी चीज़े अलग-अलग करूँगी, सुरूची, मैं वही कह रही हूँ कि राग परिशे के अनुसार, मैंने जो चीज़े आपको बताई हैं, और NCRT, दुनों अलग-अलग चीज़े कह रही हैं, मैं समझ रही हूँ, इस चीज़ को थोड़ा सा ठीक करने के बारे में मैं सोच रही हूँ, कि आपको केवल और केवल कोशिश करूँगी कि भातखंडे संगी शास्त्र से ही पढ़ाऊं, ठीक है, चलिए, आज के लिए इतने ही प्रश्न हुए, शाम को 9 बजे वाली क्लास आपकी होगी, 9 बजे वाली की जो क्लास है, उस क्लास में मैं वही थियोरी कराऊंगी, एक छोटा सा टॉपिक आपको पढ़ाऊंगी, उस टॉपिक को आप अच्छे से करिएगा, और हाँ, कोशिश करिए कि शाम को जो टॉपिक में पढ़ा रहे हूं, उसके नोट्स आप हाथ के हाथ बना ले, पीडियेफ का इंतजार ना करें, कोशिश करें कि उसके नोट्स आप हाथ के हाथ तुरंत बना ठीक है यह बाद में class को देखकर pause गरगे भी दुबारा बना सकते हैं ठीक है हाँ हाँ बिल्कुल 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 चलिए बिल्कुल-बिल्कुल हाँ 9 ही है एकदम ठीक कहा चलिए इसके अलावा बाकी आपको पता है आपकी classes चल रही है बहुत अच्छे से चल रही है और आप सभी लोग जानते ही हैं कि अयाची में लगातार classes लगभग लगभग 50 से जादा classes आपकी चलती रहेंगी 50 से जादा से मान कर चलिए कि 50 तो on and average है वैसे तो वो 100 घंटे की classes है लेकिन वो 50 दिनों में निप्टाई जाएंगी तो मेरी कोशिश पूरी रहेगी कि मैं कोई भी चीज आपके लिए छोड़ू तो हैं ही राग परीचे में थोड़ी सी समस्या मुझे हमेशा यह दिखाई देती कि राग परीचे में कुछ-कुछ चीजें वेरियेट हैं अलग हैं जो थोड़ा सा आप लोगों को बैलेंस करके मुझे देनी है ताकि आप लोगों के पास सही पहुंचे ठीक है हाँ बिलक PGT के लिए हो या फिर PGT के लिए हो दोनों के लिए मैं कोशिश कर रही हूं कि भातखंडे संगी शास्त्र आपको अच्छे से पढ़ा दी जाए है ना भातखंडे संगी शास्त्र अब मैं आगे से आपको कोशिश करूंगी पूरी कोशिश मेरी आज से यही रहेगी कि आप परिचे के notes भी मैं आपको साथ-साथ provide करा रही हूँ और NCRT के notes भी मैं आपको वही पर उपलब्द करा रही हूँ तो मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आपको एक से जाधा चीजें वही पर provide करा दूँ, आपको अलग-अलग भागना ना पड़े ठीक है, यह हो जाएगा, चलिए, तो थोड़ा सा बता दूँ कैसे आप लोग जूड सकते हैं उस बैच से, तरीका बता रही हूँ Google पर search करिएगा data 247, search करेंगे तो पहला ही option खुलके आएगा क्या है, इसी पर इसी interface पर आप click करिएगा, जब click करेंगे तो आपके सामने, ऐसा option खुलके आएगा, ठीक है, बाकी की class जल्दी ही शुरू होंगी, रोशन चिंता मत करो, जैसे 50% स्लेबस आपका पूरा हो जाता है, बाकी की class शुरू हो जाएगी, ठीक है, चलिए हर book से एक एक करके, नई, नई, मैं कोशिश कर रहे हूं कि सारी books के notes आपको combined provide कराऊं, ठीक है, बेफिकर रहो, मेरी, मेरी पूरी कोशिश ये रहेगी कि मैं कोई भी चीज आप लोगों के लिए छोड़ू नहीं, हाँ, मैं अलग-अलग किताबों को अलग-अलग तो नहीं समस्या ये है, खैर उससे भी data जाएगा, उससे भी पार पाई जाएगी, जो कोशिश है पूरी उससे भी की जाएगी, उसकी भी कोशिश, करना क्या है, all courses पर click करिएगा, state exam पर click करिएगा, बिहार आएगा, आपके सामने शिक्षक भरती दी होगी, 9, 10th और 11, 12th, TGT के लि की live classes इसमें है, ये 10 तारीक से best start हो चुका है, और most probably एक ही आपके सामने चीजे दिखाई भी देंगी, संगीत रत ना कर संगीत पारिजात के, पिल्कुल पढ़ाऊंगी, आरती बेफिकर रहो, मैं सारी चीजे आपको NCRT से एक एक करके कराती रहोंगी, ठीक है, हाँ, तो इसा नहीं हो सकता कि एक की साथ सारी चीजे हो जाए और एक भी चीज ना हो, मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि आपके सारे सब्जेक्स समय से पूरे हों, और हम लोग maths, reasoning, gkgs, current affairs, और आपका English और Hindi, सारी चीजे, बिल्कुल जिसे कहते हैं न, कि आपकी टाइमले शुरू हों और अच्छे से ही खतम होंगी, ठीक है, चलिए, तो देख लेते हैं कि इस batch में आपको क्या-क्या मिलने वाला है, इस सारे सब्जेक्स मिलेंगे, इनकी PDF भी मिलेंगी, और 6-8 अभी फिलहाल आपकी music की class से शुरू हो चुके हैं, क्योंकि music का आपको सबसे पहला और सबसे जरूरी subject है, जो आपका होना ही चाहिए समय से पूरा, इसलिए सबसे पहले उसी को शुरू किया गया है, उसका syllabus भी सबसे जादा बड़ा है, 6 महीने की आपकी validity होगी, इसके अलावा, सर्च कैसे करना है, बाइनाव के option पर क्लिक करिएगा, जब क्लिक करेंगे तो enter coupon code पर क समय तो आप इस discount का फायदा निश्यत तोर पर उठा लिजे, साथ ही अगर आप 1689 से भी कम में इसे चाते हैं, तो क्या कर सकते हैं, adda 247 का app download करिए, app download करके वहाँ पर coins का option दिया होगा, payment के समय पर उसे भी लगाईएगा, और Y740, जो की मेरा teaching code है, इसे भी लगाईगा, त मौक प्रोवाइड करने की जो चीजें हैं, वो जल्दी ही शुरू होने वाली है, चिंता मत करो, ठीक है, नहीं लेट शुरू नहीं होगा, भी इतनी आसानी से आपका paper नहीं होगा, चिंता मत करो, और जब होगा तो, और किसने कहा कि एक मन्त बचा है अभी, क्या notification आया है, नहीं, जब तक notification नहीं आता, तब तक आप लोग धहर धरिये, चिंता मत करिये, सारी चीजे होगी, मैंने कहा है, तो विश्वास रखिये, सारी चीजे समय पर होगी, सारी चीजे समय पर पूरी भी होगी, आप लोग तयारी भी समय से कर पाएंगे, लेकिन वहीं है, कि पहल रही है, सारी चीजे होगी, ठीक है, चलिए, बाकी हम मिलेंगे, राज को 9 बजे तो मिलेंगे ही, 9 बजे हमारी जो क्लास होती है, यूट्यूब पर उसके लिए आप लोग तयार रहेगा, और 6-8 आयाची की क्लास है, तो उसके लिए भी तयार रहेगा, ठीक है, बाकी paid course complete हो जाएगा, सत्यम जी वो अपने समय पर complete होगा एकदम, ठीक है, जब समय होना चाहिए, बिलकुल उसी समय पर complete होगा, आपके exam से पहले, ठीक, तो धैर रखिए, चिंता मत करिए, सारी चीजे समय से पूरी होगी, बस यही है कि, आप लोग थोड़ा सा भी परेशान मत हो होगी, ठीक है, चिंता मत करिए, पंकच, आपने जो पाया है, वो आपके अनुसार अच्छा था, आपने recorded classes, जो अब मान लिजे कि, जितना लेट करते जाएंगे, recorded classes उतनी बढ़ती जाएंगी, इसलिए मैं तो यही कहूंगी, कि आप लोग जितना जल्दी हो सकता है, स्टार्ट कर लिया है, उनको उतनी चीजें बैक लॉग में नहीं पढ़नी पढ़ेंगी, जबकि जो लोग अभी आ रहे हैं, धीरे-धीरे करके सोते से जाग रहे हैं, उन लोगों को सोची कितना सारा कुछ अभी पढ़ना है, इसलिए मैं बार-बार आप लोगों से कहती ह हूँ, चलिए, नहीं नहीं नोटिफिकेशन भी आएगा, बेफिकर रहे है, और हम मिलेंगे भी रात को 9 बज़े मिलेंगे, ठीक है, बिलकुल, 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 चलिए, हम मिलेंगे, रात को 9 बज़े, अभी के लिए, नमस्कार,